नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर Khoj Khabar कार्यक्रम। इस बार ऑस्कर में भारतीयों की धूम रही। दो दो इतिहास एक साथ रचे गए, एक तेलुगु फिल्म और एक Tamil film. Telugu film RRR के गाने ने धूम मचाई, बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग श्रेणी में पुरस्कार जीता और साथ ही ऑस्कर में शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री कैटेगरी में विजेता रही the elephant whispers. दोस्तों, जिस तरह से ऑस्कर में तेलुगु फिल्म, जिसका अन्य भाषाओं में भी अनुवाद हुआ, RRR, उसने धूम मचाई, उसके गाने ने धूम मचाई, natu natu यानी नाचो नाचो, वह निश्चित तौर पर हर भारतीय के लिए एक गर्व का विषय है। जिस तरह का स्पंदन इस गाने में है वह सबको प्रभावित करता है, छूता है और इसकी बानगी, इसका एग्जाम्पल हमने ऑस्कर सेरेमनी में खूब देखा, जमकर देखा। इसके साथ ही जिस तरह से ऑस्कर में शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री कैटेगरी में विजेता रही the elephant whispers, जिसकी निदेशक नौजवान कार्तिकेय गोंजाल्वेस और प्रोड्यूसर गुनीत मोंगा, और जिस तरह से इस फिल्म में तमिलनाडु के मुदुमलई टाइगर रिजर्व, उसमें किस तरह से एक परिवार अनाथ हाथी के बच्चों को गोद लेता है और इसकी कहानी को इतनी खूबसूरती से बुना है इन दोनों महिलाओं ने कि निश्चित तौर पर ये हम सब के लिए बहुत गर्व का क्षण है कि दो महिलाएं, दो भारतीय महिलाएं यहाँ पहुंची और उन्होंने यह पुरस्कार जीता। इसी के साथ आपका ध्यान में ले चलती हूँ एक और अहम फिल्म जिस पर चर्चा तो खूब रही, जो ऑस्कर डॉक्यूमेंट्री फीचर कैटेगरी में नॉमिनेट हुई थी, all that breathes. Shaunak Sen की ये फिल्म है और अंतर्राष्ट्रीय फलक पर इसने बहुत शोहरत हासिल की, कई पुरस्कार भी जीते। यह कहानी बहुत खास है। दिल्ली के दो नौजवान मुसलमानों की कहानी है कि किस तरह से वे चीलों को बचाने के लिए संघर्ष करते हैं। खास तौर से देखिए कि ये दोनों फिल्म जिनका मैं चर्चा आपके साथ कर रही हूं, यह बताता है कि किस तरह से प्रकृति, इंसान, जानवर, पक्षी, इनका जो सह अस्तित्व है, इसकी कहानी कहती हैं ये दोनों फिल्में। और खास तौर से बहुत गंभीर बड़े सवाल उठाती हैं पर्यावरण को लेकर, मानवता को लेकर और विकास की पूरी अवधारणा को लेकर। और एक और बहुत अहम खास बात, ऑस्कर में दीपिका पादुकोण भी थी अपने पूरे जलवे के साथ मौजूद स्टेज पर। निश्चित तौर पर इससे बहुत से लोगों को मिर्ची लगी होगी, भक्तों को तो लगी ही होगी, क्योंकि हम सब भूले नहीं हैं कि उनकी फिल्म पठान, उनके गाने बेशर्म रंग को किस तरह से नफरती ब्रिगेड ने बायकॉट के एजेंडे के साथ देश भर में नफरत फैलाने का काम किया था। एक फिल्म और एक गाना। लेकिन सवाल उससे बड़ा है और यह सवाल मैं आपसे इसी मंच से पूछना चाहती हूं। यह सवाल है जो ये फिल्म उठा रही है। यह फिल्म the elephant whisperers उठा रही है, जिसको ऑस्कर मिला है। यह सवाल उठा रही है modi सरकार से। बहुत सीधा साफ साफ सवाल है कि क्या modi सरकार the wild life protection act 1972 में जो संशोधन ला रही है, उन संशोधनों को रोक देगी? क्योंकि ये संशोधन हाथियों के लिए प्राण घातक है। यहां मैं आपको याद दिला दूं कि 2010 में भारत सरकार ने हाथियों को नेशनल हेरिटेज एनिमल घोषित किया था ताकि उनकी सुरक्षा की जा सके। तो यह फिल्म, इस फिल्म को मिला ऑस्कर, modi सरकार से सीधा सवाल पूछ रहा है। दोस्तों, सदन का सत्र, बजट सत्र ब्रेक के बाद शुरू हुआ। चर्चा होनी चाहिए थी modi जी के प्रिय उद्योगपति adani जी, adani जी पर जो आरोप लगा, हिडनबर्ग की जो रिपोर्ट आई, जो पूरा का पूरा घोटाला सबूतों के साथ पेश हुआ। लेकिन देखिए, चर्चा हो रही है Rahul Gandhi पर। Rahul Gandhi ने कैम्ब्रिज में जो भाषण दिया, सारा का सारा फोकस इस भाषण में है। क्यों? क्योंकि यहां पर वे बताना चाहते हैं कि इस भाषण में जो उन्होंने लोकतंत्र में, भारतीय लोकतंत्र पर जिस तरह से दबाव है, जिस संकट है, उन संकटों को गिनाया। उन्होंने बताया कि किस तरह से भारत में एक जो मेजोरिटेरियन स्टेट है वह तमाम मुद्दों पे चर्चा नहीं होने देता। उन तमाम सवालों को उठाते हुए Rahul Gandhi का जो भाषण है उसे केंद्र में लाकर भारतीय जनता पार्टी इस सदन के सत्र को दूसरी दिशा में मोड़ने की कोशिश कर रही है। देखिए, हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ जी लोकसभा में खड़े होकर क्या मांग करते हैं? वह मांग करते हैं कि Rahul Gandhi को कैम्ब्रिज में दिए गए भाषण के लिए माफी मांगनी चाहिए। मामला सिर्फ यही नहीं रुक रहा। राजनाथ जी आग्रह कर रहे हैं, सीधे-सीधे फरमान जारी कर रहे हैं सदन में खड़े होकर कि Rahul Gandhi को माफी मांगनी चाहिए।
उनके एक और मंत्री और तमाम सांसद अलग-अलग भाषाओं में बात कर रहे हैं। वो तो ये भी कह रहे हैं कि Rahul Gandhi को अपने भाषण के लिए सिर्फ माफी ही नहीं, उनके ऊपर सिडिशन यानी राष्ट्रद्रोह का मामला चलना चाहिए, केस चलना चाहिए।
congress के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष ने देश के बाहर जाकर के लंदन में भारत को जिस ढंग से अपमानित किया, भारत के लोकतंत्र को अपमानित किया, भारत के संसद को अपमानित किया। आज लोकसभा का सत्र शुरू हुआ है। लोकसभा के अध्यक्ष जी को इस पर एक कार्रवाई करनी चाहिए कि जो व्यक्ति सदन में बावन मिनट तक बोलने का काम किया, गालियाँ देने का काम किया, बेहताशा झूठे आरोप लगाने का काम किया, और वो व्यक्ति विदेशों में जाकर के भारत के लोकतंत्र को, भारत के संसद को, भारत को अपमानित करने का, गाली का काम किया, इन पर तो देशद्रोह का मुकदमा चलना चाहिए। ये भारत ही है जहाँ ऐसे टुकड़े टुकड़े गैंग के सदस्य रहते हैं।
यानी अब आप देखिए कि किस तरह से एक ऐसे नॉन इशू को इशू बनाकर भारतीय जनता पार्टी संसद के भीतर विपक्ष पर आक्रामक हो गई है। मुद्दा क्या है और किस तरह से उसे पेश किया जा रहा है पूरे देश और दुनिया के सामने। लेकिन ठीक इसी बीच विपक्ष लामबंद होता दिखाई दे रहा है। अब आप देखिए, एक तरफ देश के रक्षा मंत्री राजनाथ जी मांग रहे हैं Rahul Gandhi से माफी, और वहीं दूसरी तरफ उनके बाकी मंत्री और बाकी सांसद कह रहे हैं कि Rahul Gandhi पर सिडिशन का केस यानी राजद्रोह का केस चलना चाहिए। और इसी बीच हमें दिखाई देता है कि जो असल मुद्दा देश के सामने है, जो सबसे बड़ा मुद्दा, जो बहुत बड़ा खुलासा adani जी को लेकर हुआ, हिडनबर्ग की जो रिपोर्ट आई, उस पर चर्चा नहीं हो, ये कोशिश सरकार की। और वहीं विपक्ष पहली बार इस तरह से लामबंद दिखाई दिया संसद के भीतर और बाहर उतरकर उसने एक स्वर में मांग की कि ये जो बड़ा घोटाला है इसकी जांच होनी चाहिए। और सिर्फ इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी मांग की कि जिस तरह से विपक्षी नेताओं को निशाने पे लिया जा रहा है सुरक्षा एजेंसियों द्वारा, सीबीआई और ईडी द्वारा, इन सब पर रोक लगनी चाहिए। तो एक तरफ मामला बहुत साफ दिखाई दे रहा है, सदन में सरकार Rahul Gandhi को मुद्दा बनाना चाहती है और इस मुद्दे की आड़ में अपने प्रिय उद्योगपति और बाकी बाकी घोटालों को छुपाना चाहती है। वहीं विपक्ष दूसरे ढंग से संघर्षरत है। कितने दुख की बात है दोस्तों कि एक तरफ जहां महिला सम्मान, महिला नेताओं के सम्मान की बात होती है, वहीं पर खुलेआम भारतीय जनता पार्टी के नेता, ये जो शख्स आपको दिखाई दे रहे हैं, यह तेलंगाना के भाजपा अध्यक्ष हैं बंडी संजय। इन्होंने के.कविता के बारे में, जो भारत राष्ट्र समिति की नेता हैं और तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर की बेटी भी हैं, उनके ऊपर इतना अश्लील अभद्र हमला बोला। उन्होंने कहा कि अगर कविता को जेल नहीं भेजें तो क्या किस करेंगे। ये देखिए, ये शब्द हैं भाजपा नेता के। और यहां आपको बता दें कि के.कविता के खिलाफ केंद्रीय जांच एजेंसियों ने दिल्ली में जो लिकर स्कैम चल रहा है उस पर घेराबंदी की हुई है। ईडी पूछताछ कर रही है, उनकी गिरफ्तारी की आशंका है, जिसे लेकर के.कविता और उनकी पूरी की पूरी पार्टी आंदोलन कर रही है। इस संदर्भ में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष की यह अभद्र टिप्पणी दरअसल बता रही है कि भारतीय जनता पार्टी की सोच क्या है, किस तरह से वो महिलाओं को निशाने पर लेती है। और जब निशाने पे लेती है तो हम आपको याद दिला दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi भी किस तरह से विधवा शब्द का इस्तेमाल करते हैं, किस तरह से बाकी महिलाओं के लिए शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया था 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड का। ये सारे के सारे शब्द भारतीय जनता पार्टी के नेता ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर तक इस्तेमाल करते रहे हैं और कहीं से भी किसी ने भी कभी इस पर माफी नहीं मांगी है। और इसी क्रम में यह याद रखना भी जरूरी है, जिसकी गूंज संसद में सुनाई दे रही है, कि एक के बाद एक जिस तरह से भ्रष्टाचार के मामलों में विपक्षी नेताओं को निशाने पर लिया जा रहा है। हम सब ने देखा कि किस तरह से दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी होती है, राजद के नेता तेजस्वी, लालू यादव, राबड़ी देवी सहित तमाम लोगों पर दबिश होती है। यह सब लोकतंत्र का नया नॉर्मल है। modi जी कर्नाटक में जाकर ईमानदार शासन की बात करते हैं, जबकि सारी दुनिया देखती है कि किस तरह से कर्नाटक में उनकी सरकार 40% कमीशन को लेकर घिरी हुई है। ये सारे ऐसे सवाल हैं जिन पर चर्चा होना जरूरी है, लेकिन दिक्कत यह है कि इन पर चर्चा होने के बजाय चर्चा Rahul Gandhi के एक भाषण पर होने लगती है। मानो देश और विदेश की धरती पर सच बोलना सबसे बड़ा गुनाह है। शुक्रिया।